Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे बिना operation kaan ke parde me ched ka ilaj कैसे हो सकता है। बट दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, हमारा जो गॉड ने ईयर ड्रम बनाया है, जो कान का पर्दा है, बहुत बार कान के पर्दे में क्या है अनइवेंटफुली होल हो जाता है। बहुत बार क्या है कि सडन जो है स्लैपिंग होती है, थप्पड़ मारने के कारण है, सडन साउंड का एक्सपोजर होता है और एक्सीडेंटली बहुत बार ईयरबड भी से भी लग जाता है। दोस्तों, ऐसा जो कान के पर्दे में, जिसको हम ट्रोमेटिक परफोरेशन बोलते हैं, कान के पर्दे में जो छेद जो हो जाता है उसका जो इलाज है दोस्तों, उसका बिना operation भी उसका इलाज हो सकता है दोस्तों। बट उसके लिए कुछ चीज़ें हैं जो हमें समझनी होंगी कि पहली बात, जो कान के पर्दे में जो होल है वो बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, वो जो कान के पर्दे में जो होल है उसमें फ्रेश होना चाहिए, यानी जस्ट दो तीन दिन के अंदर अंदर अगर पेशेंट आ जाता है, उसके अंदर इन्फेक्शन नहीं होता, उसमें पस डिस्चार्ज नहीं होता। तीसरा उसमें ये होता है कि बेसिकली जो आ, कान के पर्दे में जो आपका जो होल है ऑलरेडी उसके अंदर क्या है कि कोई इन्फेक्शन और इस टाइप में नहीं होना चाहिए। सो दोस्तों, जो इसका जो ट्रीटमेंट है बिना operation के, वो इसमें एक पेपर पैचिंग एक टेक्निक होती है जिसमें एक इम्पोर्टेड एक जेल होता है, जो वो जो कान का जो छेद है, जो परफोरेशन है, उसके ऊपर वो लगा दिया जाता है, तो उसके नीचे नीचे जो है वो होल जो है वो बिल्कुल जो है वो बंद हो जाता है। कुछ परहेज होते हैं जो हमें रखने होते हैं। पहला परहेज, कान के पर्दे में जो कान के जो पानी अंदर नहीं जाना चाहिए, तो नहाने से पहले आपको कॉटन, नारियल या सरसों के तेल में स्किन उसको जो है स्क्वीज करके और लगाना चाहिए, जिससे अंदर पानी नहीं जाए। दूसरा, आपने को ऐसे नोज ब्लोइंग नहीं करना चाहिए और अमूमन अमूमन जो है डेढ़ से दो महीने में वो जो होल है वो भर जाता है। दोस्तों ध्यान रहे, अगर कान के पर्दे में जो छेद है वो बहुत बड़ा है, यानी हमारा जो कान का पर्दा है उसके टू थर्ड हिस्से में अगर ट्रोमेटिक परफोरेशन है तो वो बहुत कम चांसेज हैं और वो पॉसिबल नहीं है कि बिना operation भी ठीक हो सकता है। हाँ, अगर पर्दे के अंदर जो छेद है उसका साइज छोटा है, फ्रेश परफोरेशन है, इन्फेक्शन नहीं हुआ है, तो बिना operation भी कान के जो पर्दे में छेद है उसका ट्रीटमेंट हो सकता है पेपर पैचिंग के माध्यम से। बट वो एक जो जिसको कहते हैं कि हंड्रेड परसेंट ऐसा नहीं है कि वो पॉसिबल है ही, बट अगर समय पे पेशेंट आ जाता है तो उसको क्या है बिना operation भी पेपर पैचिंग के माध्यम से जो है वो ट्रोमेटिक परफोरेशन को ठीक किया जाता है। So I think this information is useful for you. You can share this information regarding the traumatic perforation to your friends, family and colleagues. Thank you.